आज के video में हम जानेंगे पेट दर्द, बदन दर्द और नज़ले जुकाम की तीन ज़बरदस्त खुराक के बारे में। दोस्तों, जब हमें कभी कुछ होता है तो हम डॉक्टर के पास जाते हैं, जो हमें तीन चार टैबलेट मिलाकर एक खुराक बनाकर दे देते हैं। तो ऐसे ही आज हम पेट दर्द, बदन दर्द और नज़ले जुकाम की खुराक के बारे में जानेंगे। इन खुराक में कौन कौन सी medicine डॉक्टरों द्वारा दी जाती है, इसी के बारे में आज हम इस video में जानेंगे। और ये video आपके लिए सिर्फ नॉलेज के लिए बनाई गई है, मेडिकल स्टूडेंट के लिए बनाई गई है, इसलिए आप अपनी मर्ज़ी से ट्राई ना करें। किसी भी medicine को यूज़ करने से पहले एक बार डॉक्टर की सलाह ज़रूर लें। तो चलिए video स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम जानेंगे पेट दर्द की खुराक के बारे में। अगर किसी पर्सन को पेट में दर्द होता है तो उसमें डॉक्टर द्वारा कौन सी medicine दी जाती है। सबसे पहले मेफ्टाल स्पास टेबलेट, जो कि पेट दर्द में काम करती है। पेट दर्द, पेट में ऐंठन या फिर पेट में चुभन, इस तरह की समस्या को ठीक करती है। और एक टेबलेट एसिलोक डेढ़ सौ या तीन सौ एम जी वाली लगा सकते हैं, जो एसिडिटी को कम करती है। कई बार एसिडिटी बनने की वजह से भी पेट में बेचैनी होने लगती है, तो उसके लिए एसिलोक डेढ़ सौ या तीन सौ दी जाती है। और एक टेबलेट टॉपसिड फोर्टी एम जी, ये भी एसिड को कंट्रोल करती है। और अगर पेशेंट को कॉन्स्टिपेशन मतलब कब्ज़ की या फिर पेट फूलना, खट्टे डकारे, इस तरह की कोई प्रॉब्लम है तो गैसेक्स टेबलेट लगा सकते हैं। अगर नहीं है तो इन तीन टेबलेट को दे सकते हैं। तो ऐसे ये पेट दर्द की कंप्लीट खुराक बन चुकी है। इससे आपको पेट दर्द में बहुत अच्छा रिजल्ट देखने को मिलेगा। अब हम जानेंगे इस खुराक की डोज के बारे में। आपने इन तीन चार टेबलेट में से एक एक टेबलेट लेकर सुबह शाम खानी है, खाना या नाश्ता करने के बाद, और दो तीन खुराक आप ले सकते हैं। बाकी कितनी खुराक लेनी है या कितने दिन तक खानी है, एक दिन या दो दिन, ये सब पेशेंट की कंडीशन के ऊपर डिपेंड करता है। तो आप डॉक्टर से कंसल्ट करके ही यूज़ करें। और अगर कोई प्रेग्नेंट लेडी है तो उसे आप मेफ्टाल स्पास की जगह ड्रोटिन डीएस टेबलेट दे सकते हैं। इसमें ड्रोटावेरिन साल्ट होता है जो प्रेगनेंसी में सेफ होता है। ड्रोटावेरिन और डीएसआर कैप्सूल कोई सा भी दे सकते हैं, जैसे पेंटोप डीएसआर या फिर रेबिकाइन डीएसआर, इस तरह से आप कोई सा भी कैप्सूल दे सकते हैं। और एक गैसेक्स टेबलेट, ये तीनों प्रेग्नेंट लेडी को डॉक्टर से कंसल्ट करके दे सकते हैं। अब हम जानेंगे बदन दर्द की खुराक के बारे में। बदन दर्द में आपने कॉम्बिफ्लाम टेबलेट, जो कि सर दर्द, बदन दर्द, पैरों में दर्द, चोट मोच का दर्द, इस तरह से पेट दर्द छोड़ के बहुत सारे दर्द में काम करती है। और एक एंटीबायोटिक कैप्सूल जैसे मॉक्स कैप्सूल ढाई सौ या पाँच सौ एम जी पेशेंट की कंडीशन के हिसाब से लगा सकते हैं। और एक टेबलेट बेटनीसोल। और अगर पेशेंट को एसिडिटी की प्रॉब्लम है तो एसिलोक टेबलेट लगा सकते हैं। अब हमारे पास कॉम्बिफ्लाम टेबलेट, मॉक्स कैप्सूल, बेटनीसोल और एसिलोक टेबलेट हो गई है। ये दर्द की खुराक रेडी हो गई है। डॉक्टर द्वारा इस खुराक को पेशेंट को दिया जाता है। अब हम जानेंगे इस खुराक की डोज के बारे में। आपने सुबह शाम खाने के बाद इस खुराक को लेना है, फिर आपको आराम मिलना शुरू हो जाएगा।
अब हम जानेंगे नज़ले जुकाम की खुराक के बारे में। इसमें आपने एक टेबलेट सिनारेस्ट और एक कैप्सूल मोक्स 500 या 250 एमजी पेशेंट की कंडीशन के अकॉर्डिंग और एक टेबलेट बेटनिसोल जो कि स्टेरॉइड होती है। और अगर पेशेंट को छींकें आ रही है, नाक से पानी बह रहा है, तो आप एक टेबलेट सिट्राजिन को भी ऐड कर सकते हैं। अब हमारे पास सिनारेस्ट, मोक्स कैप्सूल और बेटनिसोल और सिट्राजिन टेबलेट हो गई है। ये नज़ले जुकाम की बहुत अच्छी खुराक रेडी हो गई है। डॉक्टरों द्वारा इस खुराक को दिया जाता है। अब हम जानेंगे इसकी डोज के बारे में। इसे भी आपने सुबह शाम खाने के बाद एक एक खुराक लेनी है और आपने चावल नहीं खाने हैं, ठंडी खट्टी चीज़ें नहीं खानी है, इन चीज़ों का आपने परहेज़ करना है। फिर आपको अच्छा खासा रिजल्ट मिलना शुरू हो जाएगा। उम्मीद करता हूँ पूरी जानकारी आपके समझ में आ गई होगी। इसी तरह की नॉलेजेबल वीडियो देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं।